निराशा पे आशा का संचार करती बहुत ही कुपसूरत कविता है नरहो न निराश करो मन को इस कविता के कवी पदम पुरसकार से सब्मानित रास्ट कवी मैतली शरन कुप्र जी है आते हैं दोस्थों कविता का पाट करते हैं नरहो न निराश करो मन को कुछ काम करो जग में रहके निजनाम करो यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो समझो जिसमें यह व्यर्थ नहो कुछ तो उब्युक्त करो तनको नरहो न निराश करो मन को समझो जग को न निराश करो सदुपाय भला समझो जग को न निराश अपना समझो जग को न निराश अपना पथ आप प्रशष्ट करो अपना अखिलेश्वर है अवलम्बन को अखिलेश्वर है अवलम्बन को नरहो न निराश करो मन को जब प्राप्त तुम्हें सबतत्तो यहां फिर जा सकता वहसत्तो कहां तुम स्वत्त सुधार स्पान करो उठके अमरत्त विधान करो दवरूप रहो भवकानन को नरहो न निराश करो मन को निजगवरों का नितग्यान रहे हम भी कुछ है यह ध्यान रहे निजगवरों का नितग्यान रहे हम भी कुछ है यह ध्यान रहे सब जाय अभी परमान रहे मरडोत्तर गुंजित गान रहे कुछ हो न तजो निज साधन को नर हो न निराश करोगन को तो दोस्तों यह कविता इंदी के सुपरसिद्ध साहितकार यों कवी रास्ट कवी मैतली शरनगुप्त की जिगी है जब हम निराश होते हैं आवसाद में जाते हैं परिशान होते हैं हमें लगता है कि हम मंजिल से दूर हो गए हैं हम साधन से विहीन हो गए हैं तो ये कविता हमारे भीतर एक आशा का पुमंग का संचार करती है एक उर्जा हमें घर कर जाती है जोकि विधायक उर्जा होती है और हमें मंजिल की ओर और इस संसार में अपने को साबित करने की निरंतर दोस्तों प्रिड़ा देती है दोस्तों आपको ये कविता कैसे लगी यदि आपको ये कविता अच्छे लगी हो आपके मन में जो निराश्या भी घर कर गई थी आप परिशान से हो गए थे आपको कोई रास्ता नहीं दिख रहा था आशा करता हूँ इस कविता को जब आप अकेली में गुन मुनाएंगे एक उर्जा आपके भीतर दोस्तों प्रिवेश कर जाएगी और आप कुछ नया करने का जज़बा लिए अपने जो लक्ष है उसको पाने के लिए प्रियास करने लग जाएंगे जब आप प्रियास करेंगे तो निश्य की लक्ष आपको मिलेगा आज करी इतना है वीडियो इंफोर्मेशन कविता अच्छ लगी हो तो लाइक करीगा चैनल में पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करिएगा ताकि दोस्तों आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन्स मिलते रहें थैंक्स पर वच्छिंग और लिस्निंग डिस इज़ब कास्टिबिस साइन गाउब